हे दोस्तो दिस इस इवानशू और आप देख रहे हैं टेक्नोलिक टीवी नो ड्रामा, नो फेक, ओनले, नो लेर, टैग तो यहरी स्नेप ड्रेगन ने लॉंच कर दिया अपना नया प्रिसेसर नाम इर इसका स्नेप ड्रेगन का आठ सो पच्पन यानी की 855 अब दोस्तो बेसिकली यार यह सकसर है 845 का 845 के बारे हम सभी जानते हैं कि वह टोप नोज का प्रिसेसर था वो फ्लैक्शिप मोबाइलों में आता था लेकिन बेसिकली यारा कम्पूटिशन काफी कड़ा हो गया है क्योंकि हुआई ने और एपल ने सेवन नैनोमीटर के टेकनोलोजी के जो उनके प्रिसेसर थे वह दोस्तों मैदान में उतार दिये तो भाई इस से यार इसने अप ड्राइम को बिल्कुल मार्केटिंग में बिल्कुल फड़क पड़ेगा सेल में फड़क पड़ेगा तो भाई इन्होंने लिए अपना जो अच्छी लगए तो लाइक करना चैनल लुकरना सस्क्राइब तो भाई बिना किसी देरी की वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों अभी इस पुसेसर की हाइलाइट को हम जान लेते हैं दोस्तों इसमें यूज किया गया है सेवन नैनोमीटर का ओक्ता कोर पुसेसर अब बेसिकली दोस्तों यह 5G पुसे तरह है ज्यानि कि दोस्तों आपके मोबाइल में इंटरनेट चलेगा 5G की स्पीड से अब उस तो 5G के लिए बेसिकली यूज किया गया है यह स्नेबरेंका X50 5G मोडम का अब बेसिकली दोस्तों इसके बारे में पूरी जी पताना आप आपको पार्ट के हिसाफ से यहां कि सबसे पहले लेंगें हम CPU को अब दोस्तों CPU इसका OctaCore है जैसा कि 845 में था अब यहार इंपर 845 से कैसे अलग है क्योंकि आज उसमें OctaCore थे तो उनका जो डिवाइडेशन था पूर का वो तोड़ा इस प्रिकार था कि इसमें 4Core दोस के format में यानि कि आगर आप इस क्रीन पर देख सकते हैं जो इसका जो एक यानि सिंगल कोर होगा उसकी स्पीड होगी 2.84 GHz जबकि दोस्तों 3Core होगे उसकी स्पीड होगी दोस्तों 2.42 GHz और जबकि दोस्तों जो 4 power efficient core होगे वो दोस्तों उनकी स्पीड होगी 1.8 GHz अब basically द दोस्तों processing speed बढ़ती है power consumption दोस्तों यानि कि दोस्तों single task होगा जिसमें multitasking की जोगत नहीं पड़ेगी तो भाई वो सीधे prime core से टक कर लेगा यानि कि दो सीधे उस पर होगा तो भाई वो सीधे बिना किसी tension के बिना किसी power के load के उसकी calculation करेगा जिससे दोस्तों की speed सिंगल जो core की performance है वो काफी बढ़िया होगी और multi core की performance भी काफी बढ़िया होगी अगर दोस्तों आप देखेंगे basically वैसे ही hand to end तो भाई 40-45% faster होगा 855-845 से तो यह काफी बढ़िया बात है क्योंकि इतना जादा upgrade हमें देखने को मिला है अब उस तो बात करेंगे GPU कि high speed के हो लेकिन अगर GPU कम जो रहे थे भाई इसकी मिटी जाती है लेकिन दोस्तों इसमें ऐसा नहीं है क्योंकि इसमें दोस्तों use किया गया है Adreno का 640 जो कि आर काफी बढ़िया kit है जो की combination है काफी बढ़िया kit है अब दोस्तों इसकी खूबी में आपको इस क्रीन पर दिखा होगा किया जब heavy games आप केलेंगे तो भाई उसमें जो भी texture आएंगे नहीं जैसे कोई जंगल आगया मैदान आगया तो भाई उसमें रेंटिंग में जादा टाइम ने लेगे मतला आपकी performance smooth होगी अब दोस्तों basically HDR gaming भी आपको देखने का मिलेगी जो की easy संबभ हो पाएगा अब दोस्तों एक खास बात है कि आपको देखने का सपोर्ट आपको देखने का मिलेगा जो की जो भी जो भी साथ नामेटर के पूसर है मुझे लगता है कि आपको बात करेंगे ISP की आप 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 नहीं जानते हैं पहले ता फुल परम जान लेजिए image signal processor अब दोस्तों इस स्क्रीन पर देख सकते हैं कि आप दोस्तों इससे एक फायता दोस्तों यह हुआ कि आप object जो इसके tracking है वो काफी बढ़िया होगी और दोस्तों AI काफी बढ़िया होगी अब बेसिकलिए AI में ISP का तो योगदान है लेकिन सभी चीजों का योगदान देंसे CPU गा GPU का प्रिश स्क्रीन पर देख सकते हैं अब इसके फायदा योगदा दोस्तों तो काफी बढ़िया होगी जैसे आप एलिक्स को जानते हैं गूगल जो भी कुछ चीज बूसें तो बदा देती है बाई ऐसे ही इस फोन में आपके स्मार्ट फोन में काफी बढ़िया पर्फोंस आपको व जाद अपगेड कर दिया आप दोस्तों जो जो ब्लूटूथ भी है वह भी 5.0 जो काफी आम बात है लेकिन दोस्तों की स्पीड दो मेंगा पर सेकेंड आग यार ब्लूटूथ की दो एमडी का पर ब्लूटूथ हमारे काम तने लेकिन दोस्तों आप गेमिंग करते हैं तो दोस्तों की काफी काम में आता है अब दोस्तों काफी बड़ी प्रसर है यार आप इसके डिटेल रिट्वी देकर आएंगे आई इस वीडियो में इतना ही अगली वीडियो में आपको फिर्म लगाता होगे सब तक लिए जाएं